तो ये पहला वाला पार्ट हमने देख लिया था। ये पहले वाले जो प्रश्न आते हैं उसमें डायरेक्ट आपको सम दिया रहता है या फिर योगफल दिया रहता है या गुणनखंड दिया रहता है, उससे हमने देख लिया। अब जो दूसरे वाले प्रश्न आते हैं उसमें देखिए अनुपात दिया रहता है डायरेक्टली, ये लिखा रहता है कि 16 वर्ष पहले या फिर 12 वर्ष पहले इतनी थी, अभी इतनी है। इसमें आपको देखिए कन्वेंशनल मेथड से अगर आप करते तो कैसे करते हैं, इसमें आप करते हैं कि सीता और गीता की आयु का अभी अनुपात इतना है तो एक्स वाई मानिए दोनों को, सेवन एट हो गया, एक्स वाई सेवन एट दिया है तो एक्स की वैल्यू कितनी हो गई, सेवन वाई बाई एट हो गई। अब ये सोलह साल पहले कितनी थी, तो सोलह साल पहले सीता की आयु कितनी थी, एक्स माइनस सोलह, गीता की आयु कितनी थी, वाई माइनस सोलह। ये कितनी वैल्यू दी है, तीन इस टू चार। अब फिर इसमें आप एक्स की वैल्यू यहाँ से पुट करिए और फिर बहुत लंबी इक्वेशन बन जाएगी, बड़ा लंबा हो जाता है। अब देखिए ट्रिक बताता हूँ उसकी। पहले आपको इसमें क्या करना है कि जो भी आपकी एज दिखी हो, जो भी अनुपात में, उसको आप पास्ट वाली एज लिख लीजिए कि पहले कितनी थी, पूर्व में कितनी थी, और प्रेजेंट वाली आप लिख लीजिए। दोनों के रेशियो में अगर आप देखेंगे तो दोनों के लेफ्ट हैंड साइड वाले और राइट हैंड साइड वाले में डिफरेंस आपको जो है वो बराबर रखना है। कैसे रखना है देखिए, सीता और गीता की अभी कितनी आयु है, वर्तमान में कितनी है, सात इस टू आठ, तो सात लिखा यहाँ पे, आठ लिखा, लेकिन पहले कितनी थी, पहले तीन इस टू चार थी, तो तीन और चार, ठीक है, तीन इस टू चार थी। अब देखिए लेफ्ट साइड में दोनों के क्या है, दोनों का डिफरेंस ले लेंगे, सात माइनस चार ये कितना हुआ, सात माइनस तीन चार हुआ, आठ माइनस चार कितना हुआ, चार हुआ। तो दोनों के जो डिफरेंस है वो इक्वल है, यानी कि यही बस इसमें बात याद रखनी है। कैसा भी प्रश्न है आप इसको देख लीजिए करके, हमने मैंने देख लिए कई सारे एग्जाम्पल करके, इसमें कभी गलत नहीं होता है, हमेशा एकदम सही आएगा। तो दोनों का जो डिफरेंस है लेफ्ट वाला और राइट वाला, दोनों का बस डिफरेंस सेम होना चाहिए। अब देखिए ये यहाँ से यहाँ तक चार रेशियो हो गई है, तो चार देखिए यहाँ से यहाँ तक पूरा ये चार रेशियो यहाँ पर डिफरेंस है दोनों के बीच में, यहाँ भी चार रेशियो है दोनों। अब ये जो पास्ट से लेके प्रेजेंट तक कितने साल लग गए, ये लिखा हुआ है सोलह साल, तो सोलह साल लगे इनको, तो यानी कि चार जो रेशियो की वैल्यू हो गई जब तीन से सात और चार से आठ आने में, तो ये हो गई सोलह साल, यानी कि एक रेशियो की वैल्यू कितनी हो गई, चार साल हो गई, चार वर्ष हो जाएगी ये। अब एक रेशियो की वैल्यू हो गई चार वर्ष, ये आपने एक रेशियो निकाल लिया। अब आपसे क्या पूछा है, दोनों की आयु बताओ, तो दोनों की आयु का प्रेजेंट कितना है, वो सात यहाँ पे रेशियो है इनके पास और आठ आठ रेशियो है। तो सीता की आयु कितनी है, सात भाग हो गई, सात रेशियो हो गए, तो सात इंटू चार कर देंगे कितना, अट्ठाईस आ गया। गीता की आयु कितनी, आठ रेशियो है, तो आठ इंटू चार कर देंगे बत्तीस हो गया। बस आपको याद क्या रखना है कि दोनों के लेफ्ट वाले जो डिफरेंस है उसका और जो राइट वाले डिफरेंस है दोनों सेम होने चाहिए। अब देखिए कैसे इसमें करते हैं, एक थोड़ा टिपिकल क्वेश्चन लेते हैं और इसमें आपको मैं बताता हूँ कि चाहे जैसा भी आ जाए। देखिए पहले क्या करना है आपको, पहले आपको यहाँ मोहन और सोहन जो दोनों के नाम लिख लेने हैं, दोनों की पास्ट वाली आयु लिखनी है, ठीक है, पास्ट वाली लिखनी है।
पहले पास्ट वाली लिखनी फिर प्रेजेंट वाली लिखनी है, बस यही फॉर्मूला याद रखिएगा। देखिए मोहन की आयु सोहन की तीन गुनी है, ये मतलब प्रेजेंट की बात कर रहा है, तो प्रेजेंट में यहाँ पे मोहन लिखिए, यहाँ पे सोहन लिखिए, तो यहाँ पे प्रेजेंट में मोहन तीन गुना बड़ा है इससे, तो मोहन और सोहन के बीच में कितना डिफरेंस ये रेशियो हो गया थ्री इस टू वन, ठीक है। लेकिन दस साल पहले ये मोहन सोहन से आठ गुना बड़ा था ये, तो मोहन सोहन से मतलब कि आठ इस टू वन हो गया रेशियो। अब इसमें डिफरेंस निकाल लीजिए, इसका डिफरेंस कितना आ गया, यहाँ पे पांच रेशियो आया, आठ से ती-, तीन को माइनस करेंगे या फिर इससे माइनस करेंगे तो ये हो गया कितना, माइनस पांच आ गया। अब इसको इससे करेंगे तो जीरो आ गया, मतलब ये दोनों जो डिफरेंस है ये बराबर नहीं है, तो यहाँ पे ट्रिक काम नहीं करेगी। अब ट्रिक काम करे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, आप आठ से इसको देखिए, इन दोनों के बीच में कितना डिफरेंस है सात, इससे इसको देखिए कितना डिफरेंस है दो, तो इन दोनों नंबरों का एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम लिया, सात और दो का एलसीएम कितना आया, चौदह आया, फोर्टीन आया। अब फोर्टीन नंबर आया तो दोनों को फोर्टीन बनाना है हमको, मतलब दोनों को एक हाईएस्ट उस पे, हाईएस्ट जो कॉमन फैक्टर होता है, हाईएस्ट ये कॉमन फैक्टर नहीं मतलब हाईएस्ट नंबर ऐसा लाना है जो दोनों में कॉमन हो जाए और वो इससे डिविजिबल भी हो जाए। तो यहाँ पे फोर्टीन से आप सेवन को ये डिवाइड करेंगे तो दो से मल्ट-, दो हो गया यहाँ पे, यानी कि दो से इसको मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पूरे रेशियो को। यहाँ पे चौदह बनाने के लिए कितना पड़ना पड़ेगा, यहाँ पे सात से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो पास्ट वाली कैसे वैल्यू लिखेंगे, तो पास्ट वाली जो नई वैल्यू हो जाएगी, दो से मल्टीप्लाई करा तो सोलह इस टू दो आ गया। प्रेजेंट वाले में क्या कितना करना है, दोनों तरफ सात करना है आपको मल्टीप्लाई, तो सात इंटू तीन यानी कि इक्कीस और सात इंटू ये एक यानी कि स-, कितना हो गया, सात हो गया। अब देखिए तो ये आप देखिए दोनों में डिफरेंस, सोलह और पांच का डिफरेंस कितना हुआ, पांच रेशियो हुआ सोलह और इक्कीस का, दो और सात का डिफरेंस हुआ, ये भी कितना पांच रेशियो हो गया। ये दोनों डिफरेंस बराबर हो गए। अब ये ट्रिक काम कर जाएगी, बहुत सिंपल है, अगर आप एक बार प्रैक्टिस कर लेंगे तो ज्यादा से ज्यादा आपको पांच छह सेकंड लगेंगे मैक्सिमम। आप एक बार प्रैक्टिस करके देखिए, ये क्वेश्चन तुरंत हो जाएंगे आपसे। पांच रेशियो इधर हो गया, पांच रेशियो इधर हो गया। अब लेकिन इसके लिए कितने साल लगे थे, साल की वैल्यू देखिए यहाँ पे दी हुई है, दस साल दिया हुआ है, तो पांच रेशियो की वैल्यू हो गई दस साल, ठीक है। तो एक रेशियो की कितनी वैल्यू हो गई, दो साल हो गई। तो एक रेशियो की जब वैल्यू हो गई दो साल, अब देखिए क्या पूछा है आपसे, दोनों की आयु बताओ, तो दोनों की आयु बता दो। प्रेजेंट में कितना है, प्रेजेंट में इक्कीस है मोहन की, और सोहन की कितनी है, सोहन की सात भाग हैं, तो इक्कीस भाग हैं मोहन के और सात भाग हैं सोहन के। तो प्रेजेंट में अगर आपको मोहन की आयु निकालनी है तो इक्कीस रेशियो हो जाएंगे यहाँ पे, या रेशियो या भाग, तो इक्कीस इंटू दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, बयालीस हो गया। सोहन की निकालनी है, सात भाग हैं, सात से दो मल्टीप्लाई कर दिए, चौदह हो गया, हो गया, निकल गया। कुछ भी पूछ लीजिए आप इसमें, को कैसा भी क्वेश्चन हो, ये वाली अगर आपने ट्रिक याद रख ली तो चाहे जैसा क्वेश्चन आ जाए एज का, वो आप तुरंत कर लीजिएगा। फिर मैं बता दे रहा हूँ, देखिए पहले क्या करना है, दोनों के नाम लिखना है, सोहन मोहन, ठीक है, फिर लास्ट फिर देखना है कि पास्ट में कितना था, फिर प्रेजेंट में, बस इतना आप याद रखिए। पास्ट वाली जो भी है वो यहाँ पे लिख दीजिए, मान लीजिए एक्स इंटू वाई हो गया। प्रेजेंट में कितनी है आप मान लीजिए जेड और डी हो गया, ठीक है। तो प्रेजेंट में ये अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस निकालिए, जेड माइनस एक्स निकाला आपने, और वाई और डी के बीच में डिफरेंस निकालिए, डी माइनस वाई निकाला, दोनों का डिफरेंस जो है रेशियो का वो बराबर होना चाहिए, तभी ये ट्रिक काम करेगी। तो जब ये डिफरेंस, जब रेशियो बराबर हो जाएगा तो वो कितने साल थे, तो मान लीजिए ये D Y, D minus Y की वैल्यू ये आ गई तीन, और इतने यहाँ से पास से प्रेजेंट तक आने के लिए कितने इसको साल लग गए, बारह साल लग गए, तो तीन रेशियो की वैल्यू हो गई बारह, यानी कि एक रेशियो की वैल्यू हो गई चार। एग्जाम्पल बता रहा हूँ, अब ये रेशियो में आप यहाँ पे बस मल्टीप्लाई कर दिए, और प्रेजेंट हमेशा पूछी जाती है, तो जेड की मान लीजिए मोहन की कितनी थी, मोहन की जो थी वो जेड है, तो जेड इंटू ये चार हो जाएगा रेशियो, जेड इंटू चार, इसकी हो जाएगी डी इंटू चार। ऐसे कोई भी क्वेश्चन आपका हल हो सकता है जितने भी एज रिलेटेड है, चाहे यूपी पीसीएस का हो, चाहे यूपीएससी में हो, चाहे ssc में हो, चाहे बैंकिंग में हो, चाहे ibps में, सभी जगह के लिए इंपॉर्टेंट ट्रिक है। मैथ की ट्रिक अब मैंने चालू की, तो एज वाली मैंने बता दी, अब इसके बाद कैलेंडर वाली बताऊंगा। Thank you for listening. कोई भी अगर आपको डाउट हो तो प्लीज इसमें लिखिएगा जरूर, कोई भी कमेंट आपको करना हो तो बिल्कुल करिएगा, और थैंक यू, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर कर दिएगा ताकि ज्यादा लोगों तक पहुंच सके।